Gadit Mantra में आपका स्वागत है। मैं अभी SSC CGL का एग्जाम दे के तुरंत सेंटर के बाहर निकला हूँ। मैं बताने वाला हूँ कैसा आज का पेपर रहा, क्या क्या मुझे फेस करना पड़ा, किस टॉपिक में मुझे प्रॉब्लम हुई है, आगे किसी का पेपर है तो वो क्या सावधानी बरत के है उसका पेपर अच्छा रहा। तो सबसे पहले बात करते हैं इंग्लिश की। तो भैया इंग्लिश का पेपर जो है बिल्कुल ईजी रहा है, मतलब जैसे प्रीवियस ईयर में इंग्लिश आ रही थी रिपीटेड, वैसे सेम टू सेम यहाँ पर इंग्लिश रिपीटेड है। आपको क्लोज टेस्ट में भी कोई कठिनाई नहीं मिलेगी, पेपर बिल्कुल आसान है, ठीक है, स्पेशली फॉर इंग्लिश का। अब बात कर लेते हैं रीजनिंग की। तो आप रीजनिंग में भी बिल्कुल टेंशन न लें। पिछले साल रीजनिंग के जो क्वेश्चन थे वो काफ़ी लेंदी थे। इस बार आपको बस आ, हो सकता है कि उसमें सिटिंग अरेंजमेंट में आपको थोड़ा बहुत प्रॉब्लम मिले और कोई क्वेश्चन में विशेष दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ओवरऑल पेपर का रीजनिंग का भी लेवल बिल्कुल आसान था, आप टेंशन न लें। प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है स्पेशली फॉर जीएस में और दूसरी मैथमेटिक्स में। मैथमेटिक्स के क्या प्रॉब्लम है? तो भैया मैथमेटिक्स में आपको ये मान के चलिए कि ट्रिग्नोमेट्री के कम से कम दो क्वेश्चन, अलजेब्रा के दो से तीन क्वेश्चन, और यदि बात की जाए कि ज्योमेट्री के तो आपको दो से तीन क्वेश्चन मिल जाएंगे। ये भी इजी टू मॉडरेट हैं, बहुत कठिन नहीं है, बिल्कुल आसान है। मतलब यदि आपको फॉर्मेट पता है, थ्योरम पता है ज्योमेट्री की, तो आप देखते ही क्वेश्चन को निपटा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं <clears throat> अदर टॉपिक की। तो और कुछ टॉपिक जैसे आपको डी आई आई वगैरह में इनमें थोड़ा सा ध्यान देना है, कैलकुलेशन थोड़ा बहुत ज़्यादा है, परसेंटेज ठीक ठाक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं जीएस की। तो भैया जीएस में आप 19, 20, 21, तीन साल की कम से कम करंट अफेयर पढ़ गए हैं तब आपका हो जाएगा, क्योंकि कुछ सरा धरा नहीं कहाँ से आपकी जीएस ना आ जाए, ठीक। तो जीएस को आप विशेष ध्यान करके आएँ तभी आप पेपर अच्छा कर पाएंगे। करंट अफेयर की बात की जाए तो मैंने बता दिया है कम से कम तीन साल की आप करंट अफेयर पढ़ के आएँ तभी आपका होगा। अब बात कर लें हिस्ट्री की, तो आप मॉडर्न हिस्ट्री भी पढ़ के जाएँ और मिडवल से पढ़ के जाएँ, हो सकता है कि आपको कोई भी फंस सकता है, क्योंकि ठीक है एक मॉडर्न से पूछा गया था। अब यदि बात की जा सकती है कि आप कॉन्स्टिट्यूशन में, तो आप कॉन्स्टिट्यूशन बिल्कुल पढ़ के आएँ, जो मेन मेन उसके हैं संविधान के आर्टिकल्स दिए हुए हैं वो आप बिल्कुल पढ़ के आएँ, डिक्टो बिल्कुल क्वेश्चन आपको रटा हुआ होगा तो पटे से निपटा देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी क्वेश्चन करने में, ठीक ठीक है। ओवरऑल यदि बात की जाए साइंस की, तो साइंस की आपको तीन से चार क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे और इजी हैं। आप यदि उनको प्रिपेयर करते हैं, मतलब यदि लूसेंट की किताब भी आप प्रेफर कर सकते हैं मेरे हिसाब से, तो आप अपने हिसाब से देख लें, ऐसा नहीं कि लूसेंट पढ़ लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि आज का पेपर ऐसा रहा, हो सकता है आगे का पेपर बहुत कठिन हो जाए। ओवरऑल एक मतलब है कि यदि आप पेपर में बैलेंस्ड होकर आराम से करते हैं, पेपर स्किप कर करके करते हैं, तो आप पूरा पेपर अटैम्प्ट कर लेंगे। यदि आपने जल्दबाजी में प्रेशराइज हो गए और क्वेश्चन में लगे रह गए तो आपका पेपर छूट जाएगा, ठीक है। ओवरऑल मैं सीधा ये बताने वाला हूँ कि आज का पेपर पिछले साल की अपेक्षा सरल था। मतलब ये नहीं कह सकते पिछले साल रीजनिंग का लेवल किसी किसी शिफ्ट में अच्छा खासा आया था, आज की शिफ्ट सुबह से मैंने एनालिसिस कराया हुआ है, ठीक ठाक आई है, कोई कठिन रीजनिंग नहीं है। बस जिसने सावधानी बरती है तो उनके अच्छे खासे एवरेज हैं, ठीक है। तो मैं सेंटर से बाहर निकला था, जल्दी जल्दी मैं वीडियो किसी का बना नहीं पाया, तो मैंने अपना इस वजह से वीडियो बना दिया है। और मैं दो चार बंदों से वहीं पर सेंटर में क्लास के अंदर जब बैठा था मैंने बात की तो किसी के सत्तर, किसी के पचहत्तर, किसी के अस्सी, मतलब यदि एवरेज देखा जाए तो seventy five to eighty five के बीच में सब लड़के आ रहे थे। काफ़ी लड़कों से हमने वहाँ पर बात की, ठीक। तो आप अच्छा से कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर देना। Thanks for your time.